Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं ramzan meal prep की वीडियो शेयर कर रही हूँ जो बहुत ही यूज़फुल होगी ramzan के लिए आपको। तो चलिए शुरू करते हैं ये यूज़फुल सी वीडियो। तो छोटे-छोटे काम आप ramzan से पहले करके रख लेंगे तो ramzan में आपको बहुत सारा टाइम बच जाएगा और वही टाइम आप इबादत के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं बनाकर तैयार करूँगी चाट मसाला, जो कि दही भल्लों में, हर किस्म की चाट में, पानी पूरी में, बहुत सारी चीज़ों में यूज़ होता है। तो इसके बनाने के लिए मैंने पैन लो फ्लेम पर रख दिया है। अब इसमें ऐड करेंगे 2 टीस्पून ज़ीरा, 1 टीस्पून धनिया, थोड़ी सी काली मिर्ची, 2-3 लौंग और थोड़ी सी Cinnamon स्टिक। अब लो फ्लेम पर इसको हल्का सा मसालों को भून लेना है। मसालों को भूनने से एक तो इनका फ्लेवर अच्छा हो जाएगा और चाट मसाले की शेल्फ लाइफ भी बढ़ जाएगी। अब देखिए हल्का सा ये भुन गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे ड्राई जिंजर यानी कि Sount 1 इंच की, और इसको तोड़ कर डालना है ताकि ये ग्राइंडर में ज़्यादा जल्दी से पिस जाए। अब ऐड करेंगे 12 से 15 Dry Red Chillies और हल्की आंच पर ही हमने इसको भून लेना है। साथ में ऐड करेंगे हाफ टी स्पून अजवाइन। और ये चाट मसाला मैं पहले भी शेयर कर चुकी हूँ और बहुत सारे लोगों ने इसे ट्राई किया है। बहुत ही ज़बरदस्त चाट मसाले की रेसिपी है, तो ज़रूर ट्राई कीजिए। अब ये लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे अमचूर। अमचूर मेरे घर का ही यूज़ किया है, जो मैंने घर में बना के रखा था पिछले साल। अगर आपके पास में अमचूर नहीं है तो आप Amchur powder यूज़ कर लीजिए 1 टेबल स्पून भर के। अब अमचूर डाल के भी लो फ्लेम पर ही हमने इसको हल्का सा भून लेना है। और अब ये देखिए अच्छे से सारे मसाले भुन गए हैं। स्टोव की फ्लेम बंद कर देंगे और फौरी हम इसको ग्राइंडर के जार में शिफ्ट कर लेंगे। और इस बात का ध्यान रखना है कि आपके ग्राइंडर का जार बिल्कुल ड्राई हो। अगर इसमें थोड़ा सा भी मॉइस्चर रहेगा तो फिर चाट मसाला ख़राब हो सकता है। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे हाफ टी स्पून के जितना, और 2 टीस्पून काला नमक। ये देखिए काला नमक ये है, सोंधा नमक भी कहते हैं इसको, काला नमक भी, ये 2 टीस्पून। और ये है टाटरी यानी कि Citric Acid, ये हाफ टी स्पून ऐड करना है। ये ऐड करने से एक तो चाट मसाला खट्टा सा टेस्ट वाला हो जाएगा और इसकी शेल्फ लाइफ भी बढ़ जाएगी। देखिए सारे मसाले डाल के मैंने इस तरह से पीस लिया है। बहुत ही मज़ेदार, जैसे मैंने कहा बहुत ही बैलेंस ये रेसिपी है चाट मसाले की, तो ज़रूर ट्राई कीजिए। अब ये मसाला हम एक ड्राई जार में रख के इसको प्रिजर्व करके रख देंगे। ये कई महीनों तक भी ख़राब नहीं होता। मेरे पास में मैं हर साल इसे बनाकर तैयार करके रखती हूँ। इसे चा, फ्रूट चाट में यूज़ कर सकते हैं, दही भल्लों के ऊपर यूज़ कर सकते हैं, दही पापड़ी पर यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही वर्सेटाइल रेसिपी है, तो ज़रूर ट्राई कीजिए। अब हम बना लेंगे बहुत ही मज़ेदार इमली की खट्टी मीठी चटनी। तो इसके लिए मैंने पैन गरम कर लिया, इसमें सिर्फ 2 टीस्पून Oil डालना है और थोड़ा सा ज़ीरा, और इसको हमने क्रैकल करने की ज़रूरत नहीं है। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे 200 ग्राम इमली मैंने पानी में भिगा के रखी थी, इसका रस निकाल लिया है और छान के इसमें ऐड करना है ताकि जो इमली की नसें वगैरह होती है इसमें ना आए। अब ये गाढ़ा होने लगा था तो इसमें मैंने 200 ग्राम ही गुड़ ऐड किया है। आप गुड़ या चीनी यानी शक्कर दोनों में से कोई एक चीज़ ऐड कर सकते हैं और इतनी ही ऐड करना है जितनी इमली हो। गुड़ डाल के भी हम इसको अच्छे से पका लेंगे जब तक कि ये इमली का पल्प अच्छे से गाढ़ा नहीं हो जाता, और गुड़ डालने से ये चटनी ज़्यादा टेस्टी बनती है। और ये डालने के बाद में हमने इसको अच्छे से पका लेना है। अब ये देखिए गाढ़ा होने लगा है हमारा गुड़ का सिरप, इमली और गुड़ का। तो इसमें मैंने 1 टीस्पून सौंफ ऐड कर दी है, 2 टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए गाढ़ा होने लगा है अब मिक्सर। अब इसमें ऐड करेंगे 2 टीस्पून रेड चिल्ली पाउडर। मैंने इस चटनी में कोई कलर या कॉर्नफ्लावर नहीं बन डाला है, फिर भी देखिए कितनी गाढ़ी और मज़ेदार ये चटनी लग रही है। लास्ट में हम इसमें 1 टीस्पून काला नमक ऐड करेंगे। ये देखिए काला नमक है, ये 1 टीस्पून थोड़ा सा तोड़ कर हम इसे डालेंगे ताकि ये चटनी में घुल जाए। देखिए कितना खूबसूरत कलर इसका आया है और कितनी शाइनी और मज़ेदार चटनी बनकर तैयार हो गई है। अब स्टोव की फ्लेम बंद कर दीजिए, क्योंकि जैसे ही ये ठंडी हो जाएगी, रूम टेम्परेचर पर आएगी तो और गाढ़ी हो जाएगी। ये देखिए ठंडा कर लिया है मैंने चटनी को। अब चटनी को भी निकाल के हम प्रिजर्व करके रख लेंगे। तो चटनी मैं प्रिजर्व करने के लिए एक ग्लास बॉटल यूज़ कर रही हूँ जो स्टराइल कर लिया है मैंने पहले से ही। अब हम इसमें ये चटनी ऐड करेंगे। ये चटनी भी मैंने पहले शेयर की है और इसका भी रिस्पॉन्स बहुत अच्छा आया है। बहुत ही वेल बैलेंस्ड और मज़ेदार चटनी है, तो ज़रूर ट्राई कीजिए। और ये चटनी भी कई महीनों तक ख़राब नहीं होती है। फ्रिज में रख दीजिए आप, जब भी यूज़ करना है आप इसको सूखे चमचे से इसकी थोड़ी सी चटनी निकाल दीजिए और फिर से इसको ढक के रख दीजिए एयर टाइट करके, तो ये बहुत दिनों तक ख़राब नहीं होती। तो बहुत ही मज़ेदार खट्टी मीठी imli ki chutney तैयार है। अब मैं यहाँ पर भून रही हूँ तवे पर ज़ीरा। ये 100 ग्राम के जितना ज़ीरा है। ज़ीरा मैं इसलिए भून कर रख रही हूँ क्योंकि मैं टमाटर की चटनी बनाती हूँ अक्सर ramzan में, तो ये पिसा हुआ रहेगा तो हैंडी रहेगा, मैं फौरी इसको यूज़ कर सकती हूँ। या फिर कबाब वगैरह बारबेक्यू में भी भुना हुआ ज़ीरा यूज़ होता है, तो इसलिए मैं भुने हुए ज़ीरे का पाउडर बना के तैयार करके रख रही हूँ। तो इसको भी मैं पीस के सूखे जार में डाल के प्रिजर्व करके रख दूँगी। तो ये देखिए नींबू है, नींबू को मैंने कल ही नींबू का सारा रस निकाल के आइस ट्रे में रखा था, क्योंकि ramzan में नींबू का रस का काफ़ी इस्तेमाल होता है, जैसे कि इफ्तार की दाल में नींबू का शरबत और चाट वगैरह में। तो इसके लिए मैंने नींबू जो घर में काफ़ी सारे थे तो इसको मैंने रस निकाल के प्रिजर्व इस तरह से आइस ट्रे में फ्रीज़ करके रख दिया था। अब इनके क्यूब्स बन गए हैं। अब मैं इन्हें निकाल के इस तरह से ज़िप लॉक बैग में डाल के प्रिजर्व करके रख दूँगी। तो मेरे पास में छोटे छोटे ज़िप लॉक बैग अवेलेबल है, अगर आपके पास में नहीं है तो आप बड़े ज़िप लॉक में भी इसको पैक करके रख सकते हैं इस तरह से। तो बहुत ही हैंडी हो जाएगा ramzan में। ये देखिए, तो ये छोटे छोटे काम ही है, लेकिन पहले से हम करके रखेंगे तो काफ़ी सारा वक्त हमारा ramzan में बच जाएगा। तो अब देखिए मैं काली मिर्ची पीस कर रख रही हूँ, जो कि तरबूज पर डालने के लिए काम आती है, दाल पर डालने के लिए काम आती है और हर इसमें भी। तो इसलिए काली मिर्ची मैं पीस कर ड्राई जार में रख के प्रिजर्व करके रख रही हूँ। अब लास्ट रेसिपी बना लेंगे हम, जो है धनिया pudine ki chutney, यानी कोरिएंडर और मिंट की चटनी, जो कि बहुत ही वर्सेटाइल है। हर किस्म के चाट में, दही बड़ों में यूज़ कर सकते हैं। इसको मैं एक और तरीके से भी यूज़ करती हूँ, जो मैं बाद में बताऊंगी। तो मैंने एक बड़ा सा बंच पुदीने का लिया है, एक बंच ही धनिए का लिया है, सात आठ हरी मिर्ची ली है, थोड़ी सी जिंजर, और ये जो मैंने लेमन की आपको Ice Cube बताए हैं वो दो लिए हैं, और थोड़ा सा नमक। अब इसमें हम ऐड करेंगे सात आठ Ice cubes. Ice cubes डालने से जो चटनी का कलर है वो ग्रीन ही रहेगा, वरना काला हो जाएगा हीट की वजह से। तो ये सब चीज़ें डाल के मैं अच्छे से इसको ब्लेंड कर लूँगी। अब चटनी तैयार है, तो मैं उसी आइस ट्रे में जिसमें नींबू का रस था उसी आइस ट्रे में इसको जमा रही हूँ। और जैसे ही ये चटनी के क्यूब्स जम जाएंगे, इनको भी मैं निकाल के ज़िप लॉक बैग में प्रिजर्व करके रख दूँगी। तो एक टाइम पे जब भी मुझे दही भल्ले बनाने हैं या फिर छाछ बनाई बनानी है, मसाला छाछ, तो एक टाइम पे एक दो Ice Cube निकाल लूँगी तो मेरा काम हो जाएगा। तो बहुत ही आसानी हो जाएगी ramzan में ये सारे काम करके रखने से। तो मेरी मील प्रिपरेशन कंप्लीट हो गई है। इससे पहले मैंने आप लोगों से ऑलरेडी कबाब के दो रेसिपीज़ भी शेयर किए हैं, यानी कि सीख कबाब और कोफ्तों की रेसिपी जो मैंने ऑलरेडी शेयर कर दिया है। तो इनकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी। तो अगर आप ramzan meal preparation में ये बनाना चाहते हैं तो ज़रूर ट्राई कीजिए। इस तरह से अगर आप कबाब या कोफ्ते बना के रखेंगे तो आप सहरी के लिए फौरी इनको निकाल के थोड़ा सा थॉ करके इस तरह से फ्राई कर सकते हैं, या फिर आप इफ्तार में बना सकते हैं। ये कबाब चटनी के साथ में किसी भी किस्म की ब्रेड के साथ में सर्व कर सकते हैं। तो ये भी मैंने शेयर किए हैं और सीख कबाब, दोनों में से जो भी रेसिपी आपको अच्छी लगी आप शेयर बना के प्रिपेयर करके रख सकते हैं। और मैंने फ्रोज़न रोटी की रेसिपी भी शेयर कर दी है, अगर आप चाहें तो वो भी ट्राई कर सकते हैं ramzan meal prep के लिए। तो ये ramzan meal prep की वीडियो अगर आपको यूज़फुल लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको ऐसे मील प्रिपरेशन की रेसिपी की ज़रूरत है, और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के लिए। Thanks for watching.